नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है तीन अगस्त, गुरुवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना 2023 के तहत राजस्थान के वरिष्ठ नागरिकों का नेपाल के काठमांडू में पशुपतिनाथ जी के दर्शन का सपना पूरा हो रहा है। अब तक प्रदेश के 423 वरिष्ठ नागरिक पशुपतिनाथ जी के दर्शन कर चुके हैं। आज उदयपुर के 110 यात्री पशुपतिनाथ जी मंदिर के लिए उड़ान भर रहे हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कहा है कि 5 अगस्त को प्रदेश में ग्यारह हजार दो सौ बावन ग्राम पंचायतों और 538 नगरीय निकायों में एक साथ राजीव गांधी ग्रामीण एवं शहरी ओलंपिक शुरू होंगे, जो एक नया इतिहास रचा जाएगा। सीएम गहलोत ने बुधवार को सोशल मीडिया पर यह बात कही। उन्होंने कहा कि इन खेलों के लिए 10 वर्ष से लेकर 82 वर्ष की आयु तक के अट्ठावन लाख इक्यावन हजार प्रतिभागियों ने पंजीयन कराया है। उन्होंने कहा कि kabaddi, shooting ball, tennis ball, cricket, kho kho, volleyball और फुटबॉल व रस्साकशी का आयोजन इन खेलों में होगा। बंगाल की खाड़ी में एक डीप डिप्रेशन का क्षेत्र बना हुआ है। इसके चलते 3-4 अगस्त को पूर्वी राजस्थान की कोटा, जयपुर, भरतपुर संभाग में अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश और कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। भारी बारिश का दौर 5 अगस्त तक जारी रहने की संभावना है। इसके लिए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। वहीं बुधवार को कोटा शहर में दोपहर में बादल छाए रहे। शाम के समय छितराई बारिश हुई। बूंदी जिले में दिन भर तीखी धूप निकली। लोग उमस और गर्मी से परेशान होते रहे। कूलर पंखों की हवा बेअसर रही। संसद के मानसून सत्र के बुधवार को 10वें दिन लोकसभा स्पीकर ओम बिरला अपनी कुर्सी पर नहीं बैठे। वे लोकसभा में विपक्षी सांसदों के लगातार हंगामे से नाराज थे, इसलिए उन्होंने सदन आने से इनकार कर दिया। उनकी जगह आंध्र प्रदेश के राजमपेट से सांसद पीवी मिथुन रेड्डी ने लोकसभा की कार्यवाही संभाली। लाल डायरी और बीजेपी विधायक मदन दिलावर के निलंबन के मुद्दे पर विधानसभा में शून्यकाल के दौरान भाजपा विधायकों ने हंगामा किया। नेता प्रतिपक्ष के लाल डायरी का जिक्र करते ही हंगामा हो गया। हंगामा के कारण दो बार स्पीकर को सदन की कार्यवाही आधे आधे घंटे के लिए स्थगित करनी पड़ी। तीसरी बार अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। पहली बार बारह बजकर नौ मिनट और दूसरी बार एक बजकर तीन मिनट पर सदन की कार्यवाही आधे आधे घंटे तक के लिए स्थगित कर दी गई। बीजेपी विधायकों ने वेल में आकर नारेबाजी की। राजस्थान में अजमेर जिले के मसूदा उपखंड अधिकारी भरत राज गुर्जर ने स्वतंत्रता दिवस आयोजन के लिए बैठक में गैर हाजिर रहे छह विभागों को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। जानकारी के अनुसार उपखंड कार्यालय पर बैठक पूर्व निर्धारित थी और स्वतंत्रता दिवस जैसे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय आयोजन में भी विभागों ने लापरवाही दिखाई, जिसके चलते सार्वजनिक निर्माण विभाग, जलदाय विभाग, खनन विभाग, सिंचाई विभाग, वन विभाग, श्रम कल्याण विभाग की ओर से कोई उपस्थित नहीं हुआ। अजमेर की खारी कुई आहता मोहल्ला व्यापारियों ने एक ट्रांसपोर्ट व्यापारी के अतिक्रमण से हो रही परेशानी और आए दिन के झगड़े को लेकर आज बाजार बंद कर दिया और कार्यवाही की मांग को लेकर विरोध जताया। सूचना के बाद कोतवाली थाने से पुलिस जाब्ता मौके पर पहुंचा और समझाइश की।
राजस्थानी में मतदाता जागरूकता अभियान के तहत बुधवार को इंदिरा गांधी पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास संस्थान में जनप्रतिनिधियों को ईवीएम और वीवीपैट से मतदान की प्रक्रिया की पूरी जानकारी दी गई। जिला निर्वाचन अधिकारी प्रकाश राज पुरोहित एवं नोडल अधिकारी स्वीप डॉक्टर शिल्पा सिंह के निर्देश पर संस्थान में जनप्रतिनिधियों को ज़्यादा से ज़्यादा मतदाताओं को प्रेरित करने का आह्वान किया गया। bikaner में पुलिस और परिवहन विभाग की नाक के नीचे सड़कों पर अवैध डीजल टैंक युक्त ट्रक ट्रेलर दौड़ रहा है। इन टैंकों में पंजाब और हरियाणा से सस्ता डीजल भरवा कर लाते हैं। ऐसे में जब कभी हादसा होता है तो यही डीजल टैंक जानलेवा साबित होते हैं। दरअसल सस्ते डीजल के लालच में ट्रक चालक कंपनी फिटेड टैंकों को निकालकर अतिरिक्त टैंक लगवा रहे हैं। सीमावर्ती क्षेत्र और हाईवे पर पड़ताल में पता चला है कि करीब करीब हर ट्रक में ही अतिरिक्त टंकी बनी थी जिसमें डीजल भरा हुआ है। राजस्थान को जल्द ही एक बड़ी सौगात मिलने जा रही है। देश में पहली बार पोटाश के दो ब्लॉक के कंपोजिट लाइसेंस प्राप्त करने के लिए ई ऑक्शन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। अतिरिक्त मुख्य सचिव माइंस, पेट्रोलियम व उद्योग वीनू गुप्ता ने बताया कि राज्य के माइंस विभाग ने चूरू ज़िले के घड़सीसर और करौली सपोटरा के खीदरपुर पोटाश ब्लॉक के कंपोजिट लाइसेंस के लिए ई ऑक्शन की प्रक्रिया 31 जुलाई से आरंभ कर दी है। चौमू के सीएससी में बुधवार सुबह ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर नर्सिस कर्मियों ने दो घंटे कार्य बहिष्कार कर विरोध प्रदर्शन किया। मांग पूरी नहीं होने पर नर्सिंग कर्मियों ने 10 अगस्त को कलेक्ट्रेट कार्यालय का घेराव करने की चेतावनी दी है। नर्सिस जिला अध्यक्ष अनीश सैनी ने कहा कि पिछले 18 जुलाई से नर्सिस कर्मियों का यह धरना ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर जिला मुख्यालय पर चल रहा है। आने वाले टूरिस्ट सीज़न को देखते हुए विमानन कंपनियों ने नए रूट्स पर संचालन और उड़ानों में इजाफा करना शुरू कर दिया है। पहले इंडिगो एयरलाइन ने सूरत और राजकोट के लिए उदयपुर से सीधी उड़ानों की घोषणा इसी माह से की तो अब विस्तारा भी सितंबर माह से मुंबई रूट पर अतिरिक्त उड़ान शुरू करने जा रहा है। इसके साथ ही उदयपुर एयरपोर्ट से उड़ानों की संख्या बढ़ जाएगी, जिससे टूरिस्ट और फेस्टिव सीज़न में फ़ायदा मिलेगा। वहीं यात्रियों के पास भी उड़ानों के लिए एक से ज़्यादा विकल्प होंगे। बहरोड कस्बे में अलवर जिला कांग्रेस अध्यक्ष योगेश शर्मा की अध्यक्षता में बैठक आयोजित की गई, जिसमें कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के बीच जमकर हंगामा हुआ। कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के बीच जमकर लात घूंसे चले और कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे पर कुर्सियों से हमला कर दिया। ये मामला ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष के साथ शुरू हुआ था। प्रतापगढ़ ज़िले में मौसम खुलने के साथ ही खरीफ की फ़सल में इल्लियों का प्रकोप बढ़ने लगा है। इससे फ़सलों में नुकसान की आशंका से किसानों में चिंता होने लगी है। ज़िले में इस प्रकार की मिल रही शिकायतों को देखते हुए कृषि विभाग की ओर से राज्य सरकार के निर्देश पर ज़िले में कृषि विभाग वैज्ञानिकों की गठित टीम ने खेतों में सर्वे किया, जिसमें सोयाबीन, मक्का, मूंगफली, ज्वार, दलहनी फ़सलों का सर्वे किया। ऐसे में किसानों को समय पर फ़सलों में कीट नियंत्रण के लिए सलाह दी गई है।
नव संवत्सर 2080 में सावन में अधिक मास आने के कारण इस बार हिंदू कैलेंडर 12 के बजाय 13 महीनों का है। वहीं ज्योतिषविदों के मुताबिक हिंदू कैलेंडर में अधिक मास ऐसा महीना है जिसमें सूर्य का राशि परिवर्तन सूर्य संक्रांति नहीं होगा। साथ ही विवाह, मुंडन, नामकरण और जनेऊ संस्कार जैसे मांगलिक कार्य भी नहीं होंगे। ज्योतिषाचार्य के मुताबिक इस माह में सूर्य संक्रांति नहीं होने के कारण इसे मलमास भी कहा जाता है। पुरुषोत्तम भगवान विष्णु का ही नाम है, अतः अधिक मास को पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है। इसका समापन 16 अगस्त को होगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।